क्या आपने चना दाल का कढ़ी खाया है? बेसन का कढ़ी तो हम हमेशा बनाते हैं, पर आज मैंने बनाया है चना दाल की कढ़ी। ये खाने में ना बहुत ही टेस्टी होता है, बेसन की कढ़ी से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है इसका कढ़ी। तो आज मैं आपके लिए एकदम समर स्पेशल लंच लेकर आई हूँ, क्योंकि समर में ना यही सब चीज़ें खाने का मन करता है जिसमें हल्का मसाला हो। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल desi various food में। तो चलिए आज बनाते हैं ना सिंपल सा चना दाल का कढ़ी। मुझे दोपहर में चना दाल का कढ़ी बनाना था डेढ़ से दो बजे के करीब, तो मैंने सुबह उठते साथ ही चना दाल को भिगो दिया था। तीन से चार घंटा पर्याप्त होता है फूलने के लिए चना दाल को। आप चाहे तो रात में भी भिगो सकते हैं। अच्छे से फूलने के बाद मैंने इसे तीन चार पानी अच्छे से वॉश कर लिया था और एक छन्नी में निकाल दिया है ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए। अब हमें एक जार में पूरे चना दाल को ले लेना है और इसमें हम पहले बिना पानी डाले इसे पीसेंगे। अगर ये नहीं पिसाएगा तब हम इसमें एक या दो चम्मच के करीब ही पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब पानी डाला है और उसके बाद जो चना दाल है ना एकदम महीन सा पीस के तैयार हो गया है और जो पेस्ट है ना वो एकदम गाढ़ा सा है। दो चार दाना अगर चना दाल का नहीं पिसाया है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप मिक्स कर दीजिएगा, वो अच्छे से पकौड़ी या फिर चना दाल कढ़ी में अच्छा ही लगेगा। अभी इन सब चने दाल को मैं पीसे हुए दाल को मैं एक कटोरी में निकाल दी हूँ। यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से हमारा चना दाल पिसा गया है। इस चना दाल के पेस्ट से हमें पकौड़ी भी बनाना है और कढ़ी के लिए घोल भी तैयार करना है। तो कढ़ी के घोल के लिए मैंने बड़े से बर्तन में दो चम्मच के करीब चना दाल का पेस्ट ले ली ले ली हूँ। इसका हमें घोल बनाना है और जो छोटे वाला कटोरी है ना उसका हमें पकौड़ी बनाना है। तो अब हम क्या करते हैं ना साइड में रखते हैं और कढ़ी का मेन Ingredients जो है दही या कह लीजिए माठा उसे ले लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास खट्टा दही लिया हुआ है एक कटोरी, उसको मैं एक जार में ले ले रही हूँ। जिस जार में हमने चना दाल को पीसा था ना उसी जार में मैं दही को ले ले रही हूँ और जो पेस्ट हमने अलग से निकाल के रखा था कढ़ी बनाने के लिए उसे ले ले रही हूँ। इन सबको मैं जार में लेकर थोड़ा सा पानी डालकर इसको पीस लूँगी एक या दो बार। बहुत बार कढ़ी है वो फट जाता है, वो इसलिए होता है क्योंकि बेसन और जो दही है ना या माठा जो भी आप ले रहे हैं खट्टा के लिए वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है। तो उसके सबसे अच्छा उपाय यही है कि आप एक जार में दही या माठा जो भी ले रहे हैं वो लेकर उसमें जितना आपको बेसन डालना है डाल लीजिए और उसको एक दार एक दो बार अच्छे से घुमा लीजिए। इससे क्या होगा कि आपका जो कढ़ी है ना वो कभी नहीं फटेगा। तो यहाँ पर मैंने भी एक पतला सा घोल बना लिया है कढ़ी के लिए। तो यहाँ पर कढ़ी का घोल बनकर हो गया है तैयार। कढ़ी के लिए मैं लहसुन अदरक मिर्ची का एक पेस्ट बना के तैयार कर रही हूँ, जिसमें मैंने पाँच से छः हरी मिर्च लिया है, एक गांठी लहसुन को छील कर लिया है, आधा इंच के करीब अदरक लिया है। इसमें पानी डालकर हमें पीस लेना है। कढ़ी में जो तीखापन है ना वो उसके लिए मैं सिर्फ हरी मिर्ची यूज़ करूँगी।
अगर आपको हरी मिर्ची का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ लहसुन अदरक का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम अब कढ़ी के लिए बरी बनाने चलते हैं, मतलब पकौड़ी बनाने के लिए। मैंने चना दाल के पेस्ट में थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो आप धनिया पत्ता भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास धनिया पत्ता नहीं था इसलिए मैं नहीं डाली। तो यहाँ पर सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसका पकौड़ी बनाने के लिए चलते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल दिया था। आप चाहे तो कोई भी Cooking oil यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो गया था ना, तब मैं छोटा-छोटा पकौड़ी तलने के लिए डाल दे रही हूँ। पकौड़ी बनाते समय बस आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें किसी भी तरह का सोडा यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें सोडा यूज़ नहीं किया जाता है। बस आप अच्छे से हाथ से ही इसे फेंट लीजिए और उसके बाद आप इसका पकौड़ी बना लीजिए। इसके जो पकौड़ी में ना हल्का क्रिस्पीनेस रहता है, इसके वजह से ये ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमारा पकौड़ी भी तल कर हो गया है तैयार। तो मैं सभी पकौड़ी को निकाल ले रही हूँ। पकौड़ी निकालने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा तेल है ना, उसे मैं एक कलछुल की सहायता से कटोरी में निकाल के रख दूँगी। सिर्फ तीन से चार चम्मच के करीब मैं यहाँ कढ़ाई में तेल रख रही हूँ फ़ोरन के लिए। तेल ज़्यादा गर्म हो गया था इसलिए मैंने गैस को कर दिया है बंद। उसके बाद हम फ़ोरन डालेंगे, जिसमें है आधा चम्मच के करीब मेथी, आधा चम्मच के करीब जीरा, वन फोर टेबल स्पून खड़ा धनिया, आधा चम्मच के करीब पीला सरसों, वन फोर टेबल स्पून सौंफ और उसी के साथ तीन चार सूखी मिर्चें और खूब सारा कड़ी पत्ता। मेरे पास ताज़ा कड़ी पत्ता नहीं है इसलिए मैं सूखा हुआ कड़ी पत्ता ही डाल रही हूँ। अब मैंने गैस गैस को ऑन कर दिया था और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हींग। हींग से ना कढ़ी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है। सब कुछ डालने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी। इन सबको अच्छे से चला लीजिए। चार से पाँच मिनट के लिए आप इसे अच्छे से भूंज लीजिए ताकि जो लहसुन अदरक का जो कच्चापन है ना वो आराम से निकल जाए। लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट ज़रूर डालिएगा कढ़ी बनाते समय, इससे ना कढ़ी का जो फ्लेवर है ना वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ पर सभी मसाले अच्छे से भुंजा गए थे, तो जो घोल हमने तैयार करके रखा था उसे मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ। अच्छे से चलाने के बाद मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ और उसके बाद आप इसे हाई फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए लगातार चलाते हुए रहिएगा। छः से सात मिनट के बाद इसमें ना अच्छा सा उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए छः से सात मिनट के बाद अच्छा सा उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पर ना बरी डालेंगे, जिसे हमने पहले ही तल के रखा था, मतलब पकौड़ी डालेंगे। चना दाल का जो पकौड़ी होता है ना वो हल्का सा टाइट होता है, इसलिए आप कढ़ी के उबाल आते साथ ही बरी को डाल दीजिएगा ताकि कढ़ी पकते तक चना दाल का जो पकौड़ी है ना उसमें अच्छा सा रस घुस जाए और जो बरी है ना वो एकदम सॉफ्ट भी हो जाए। तो यहाँ पर कढ़ी है वो कढ़ी में अच्छा उबाल आ गया है तो अब हमें इसे चलाने की ज़रूरत नहीं है। बस आप इसे लो फ्लेम पर छोड़ दीजिएगा 10 से 15 मिनट के लिए। जितना देर कढ़ी घाटेंगे ना आप, उतना ही टेस्टी इसका स्वाद आएगा। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, जब आप कढ़ी का घोल बनाए ना तो एकदम पतला सा घोल बनाइएगा। तो 10 से 15 मिनट के बाद हमारा कढ़ी भी बनकर हो गया है तैयार। मैं आपको एक बरी काट के दिखा दे रही हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, बरी के अंदर तक रस भी चला गया है। तो अब हम गैस को कर दे रहे हैं बंद और अब कढ़ी के लिए एक छौंक तैयार करते हैं। ये चाहे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो एक कलछुल में मैंने सरसों का तेल लिया है, ये वही तेल है जिससे हमने बरी तला था। उसमें मैंने डाला है कश्मीरी मिर्च, ये केवल कलर के लिए है, स्पाइस के लिए नहीं है। यहाँ हमारा छौंक भी बनकर हो गया है तैयार। तो अब अब मैं आपको कढ़ी सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए, एकदम क्रीमी से का क्रीमी सा कढ़ी बनकर हो गया है तैयार। तो आप भी अपने घर में एक बार चना दाल का कढ़ी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और थोड़ा सा टेस्ट है ना वो भी अलग लगेगा। यहाँ पर मैं लगा दे रही हूँ छौंक और अब तैयार करते हैं समर स्पेशल थाली। यहाँ पर है कढ़ी, चावल, सलाद और आम का कूचा। ये आम का कूचा है ना वो समर में बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार अपने घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। मेरा वीडियो देखने के लिए ना आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।